के लोगों को स्रध्धालूँ को फेरी बोट पर निर्फर रहना पड़ता था पहले समंदर और फिर सड़क से लंबा सपर करना पड़ता था यात्रियों को परिशानी होती थी और अक्सर समंदर की उंची लहरों के कारां कभी कभी बोट सेवा बंद भी हो जाती थी इसे स्रद्धालूं को बहुत परिशानी होती थी जब मैं मुक्यमेंटरी था गूँ तो यहां के साथी जब भी मेरे पांस आते थे तो बीज की बात जुरू करते थे और हमारे शीव शीव हमारे पबुबा उनका एक एजन्दा था कि एक काम मुझे करना है आज मैं देख रहा हूँ कि पबुबा सबसे ज़्यादा खुर्स है साथियों